Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Rpsc Ajmer की तरफ से इंग्लिश सब्जेक्ट जो है उसका रिजल्ट आ गया है फ़र्स्ट ग्रेड का। जिन बच्चों ने इंग्लिश विषय में एग्ज़ाम दिया है वो अपना roll number cut off check कर लें। यहाँ पर मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से जो है वो क्लियर करके जो है वो दिखा देती हूँ और आप लोग जो है अब अपना रोल नंबर यहाँ पर देखें कि आपका रोल नंबर इसमें है या नहीं है। तो जिस तरीके से फिजिक्स, बायो, संस्कृत का जो है रोल नंबर आए हैं दो गुना बच्चों के, उसी तरीके से इंग्लिश में भी दिखाए गए हैं। कट ऑफ मैं आप लोगों को अभी दिखाऊंगी, आप लोग अपना रोल नंबर वीडियो को पॉज करके देखना है, ठीक है। तो जैसे ही आपको पता लग जाए कि हमारा जो है नंबर आ गया है, तो अपने जो भी कागज़ हैं, डॉक्यूमेंट हैं, इनको तैयार करने में अब आप लग जाएं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए काफ़ी बच्चों के जो हैं वो रोल नंबर आपको नज़र आएंगे। आपको अपना रोल नंबर बहुत अच्छे तरीके से देखना है। ये देखिए दो गुना बच्चों को बुलाया गया है तो रोल नंबर जो है वो काफ़ी हैं। टोटल 709 कैंडिडेट को बुलाया गया है, ठीक है। आप लोग अपना रोल नंबर को वीडियो को पॉज करके देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से दिखाई देगा। तो जितने भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बच्चे जाएंगे तो काउंसलिंग के द्वारा जो है वो आप लोगों को यहाँ पर आपको आगे की जो कार्रवाई है उसके लिए आपको बताया जाएगा। कट ऑफ मार्क्स देखें आप, तो कट ऑफ मार्क्स जनरल जो है उसकी 322 गई है, वहीं पर ईडब्ल्यूएस की बहुत कम गई है। देखिए आप जन इंग्लिश में जनरल और ईडब्ल्यूएस में काफ़ी अंतर देखने को मिला है। तो जनरल में 322 है, ईडब्ल्यूएस में 242, सॉरी 305 है जनरल की, है ना। जनरल की जो है 322 है, ईडब्ल्यूएस में 305 है। तो यहाँ पर काफ़ी अंतर देखने को मिल रहा है। एससी में 277 है, एसटी दो सौ बावन है, ओबीसी 250 है, एमबीसी 272 है। इसी तरीके से एक्स सर्विसमैन की देखिए 260 है। तो जिस तरीके से इन बच्चों का रोल नंबर है और जिनका नहीं आया है तो बिल्कुल परेशान नहीं हो, क्योंकि आप लोगों का रोल नंबर भी आपको नेक्स्ट टाइम देखने को मिलेगा। यदि बच्चों को प्रॉपर गाइडेंस मिल जाती है और उनको पता रहता है कि हमें केवल इन्हीं बुक्स को पढ़ना है, यही सिलेक्टेड बुक जो है वो हमें आगे तक पहुंचाएंगी, हमारा सिलेक्शन जो है वो करवाएंगी, तो बहुत आसान हो जाता है, ठीक है। भटक आप लोग जो भटक जाते हैं, जैसे आपने एक बार जो है बहुत अच्छे से तैयारी कर ली है और नेक्स्ट टाइम जो है वो आप क्या करते हैं, सिलेक्शन नहीं होता है तो अपनी किताबों को बदल देते हैं और नई किताबें लेके आते हैं, गाइड लेके आ जाते हैं। ऐसा नहीं करिए। जो बुक्स स्कूल में चलती हैं, जो कॉलेज में चल रही हैं, उनको आप लेकर पढ़ें, एग्ज़ाम आपका बिल्कुल क्लियर होगा। एक दो मार्क्स यदि आपके कम रहते हैं और आपका सिलेक्शन नहीं हो पाता है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो हैं वो अच्छे से नहीं पढ़ाई कर पाए या आप इंटेलिजेंट नहीं हो, इसका मतलब ये नहीं होता है। वैकेंसी जितनी होती हैं उन्हीं उतने ही बच्चों को लिया जाता है। आप भी बहुत मेहनत करते हो, आपका जो सिलेक्शन है वो इस बार नहीं तो नेक्स्ट टाइम आपको आपका रोल नंबर ज़रूर देखने को मिलेगा। लेकिन आपकी जो पढ़ाई है उसको आप बरकरार रखें। यदि आप अभी तक जो है वो गलत दिशा में जा रहे हैं, गलत बुकों का चुनाव कर रहे हैं, तो बिल्कुल सही जो किताबें हैं उनका चयन करके शुरुआत कर सकते हैं। जो स्कूल में बुक चल रही हैं, यदि आपको नहीं पता है पता करें। एन बुक जो है वो पूरे rajasthan में चल रही है। rajasthan जीके की अलग से जो बुक है वह स्कूल में लगाई जा चुकी है। सिक्स से ट्वेल्थ तक आपको जो है अलग से rajasthan जीके की बुक चल रही है, प्लस एनसीईआरटी। इन दोनों बुकों को यदि आप कर लेते हैं सिक्स से ट्वेल्थ तक, आपको कोई नहीं रोक सकता है आपका सिलेक्शन करवाने से। जिसे मैं हर बार बोलती हूँ, फिर भी 50% बच्चे सुन लेते हैं, 50% बच्चे सुन के इग्नोर करते हैं और वही गलती दोबारा से दोहराते हैं। इससे क्या होता है, आपका समय जो है वो बर्बाद होता चला जाता है। ठीक है, तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.